Hello dear friends, this is lecture number 27. Lecture number 27 lecture series हमारे पास जो सेक्शन वाइज हम पढ़ रहे हैं bare reading Code of Criminal Procedure 1898 के अंदर आज हम डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर 10। चैप्टर नंबर 10 के अंदर आज डिस्कस जो करने जा रहे हैं टॉपिक वो है publicnuisance. Publicnuisance हम सिर्फ इसकी बेयर रीडिंग करेंगे। हमारे पास जो सेक्शंस में जो चीज़ें दी गई हैं उनकी हम आज रीडिंग करेंगे। तो आइए देख लेते हैं हमारे पास नॉइजिंग जो वर्ड जो नॉइजेंस है उनकी मीनिंग क्या है। A broad legal concept including anything that disturb the reasonable use of property or endanger life and health or in or is offensive. Public nuisance. अब ये जो वर्ड है हमारे पास नॉइजेंस, नॉइजेंस एक हमारे पास लीगल कॉन्सेप्ट में किसी भी हमारे पास रीजनेबल जो हमारे पास क्या हो जाता है डिस्टर्ब जो करता है किसी भी प्रॉपर्टी को इस्तेमाल करने के लिए हमारे पास इस्तेमाल करने से, या फिर किसी की लाइफ को इंडेंजर करे, किसी की लाइफ को ख़तरे में डाले, या फिर हेल्थ हो, या फिर किसी भी किस्म का कोई ऑफेंसिव कोई एक्ट हो, तो फिर वो सब नॉइजेंस में आ जाता है। अब वर्ड आ जाता है दोनों मिलकर publicnuisance. अब publicnuisance क्या है? A nuisance that unreasonably interferes with right that is common to the general public. अब अनरीजनेबली गैर कानूनी तौर पर जो कि राइट हमारे पास पब्लिक जो जनरल राइट है, आम लोगों के लिए जो राइट है उनके अंदर इंटरफेयर करना, ये हो जाता है हमारे पास publicnuisance. पानी दे publicnuisance. आइए इसके अंदर हम देख लेते हैं हमारे पास सेक्शन जो है 133। सेक्शन 133 बात करता है conditional order for removal of nuisance. अब ऐसे किस्म का जो नॉइजेंस है, ऐसे किस्म की जो इंटरफेरेंस है, आ रही बात समझ में, जो आपके राइट को डिस्टर्ब कर रहा है इस्तेमाल करने से आपकी प्रॉपर्टी से, उनके लिए कंडीशनल आर्डर। कंडीशनल आर्डर आपको पता है क्या होता है? कंडीशनल आर्डर मीन्स हमारे पास से किसी शख्स के अगेंस्ट ऐसा आर्डर निकालना कि आप जो है ये नॉइजेंस हटा दें, या फिर ये जो काम कर रहे हैं आप इनको रोक दें, या फिर अगर आप ये काम नहीं कर रहे, आप आर्डर की जो है आर्डर को ओबे नहीं कर रहे, तो आपके अगेंस्ट में ये चीज़ होगी या आपको फ़ाइन वगैरह देना पड़ेगा, उसको हम कहते हैं कंडीशनल आर्डर।
Whenever a magistrate of the first class considers on receiving police report or other information and on taking such evidence if any as he thinks fit, जब भी कोई फर्स्ट क्लास magistrate जो है वो कंसिडर करता है ऑन रिसीविंग पुलिस रिपोर्ट, जो कि पुलिस की जो रिपोर्ट मिलती है उन पर, या फिर जो इनको इतला मिलती है, या फिर उन पर ऐसी किस्म की कोई गवाही लेता है, एज ही थिंक्स फिट, जैसा कि वो बेहतर समझता है, that any unlawful obstruction or nuisance should be removed from any way, कि जो गैर कानूनी तौर पर जो रुकावट डाली गई है, ऑब्स्ट्रक्शन या फिर जो नोइजेंस है, आ रही बात समझ में, जो नोइजेंस है उनको हटाया जाए फ्रॉम एनी वे, किसी रास्ते से, रिवर, किसी हमारे पास दरिया वगैरह से, चैनल जो कि हमारे पास दरिया वगैरह चैनल होते हैं उनसे, which is or may be lawfully used by the public or from any public place, जो कि कानूनी तौर पर लाफुली जो पब्लिक इस्तेमाल कर रही थी या कर रही है, ठीक है, या फिर करना हमारे पास पब्लिक जो आम पब्लिक है उनका राइट है इस्तेमाल करना उनको, ठीक है, or from any public place या फिर किसी भी पब्लिक जगह से। That the conduct of any trade or occupation, कि हमारे पास कोई भी अगर ऐसा बर्ताव है जो कि हमारे पास ट्रेड या फिर हमारे पास जो व्यापारी वगैरह है या फिर जो ऑक्यूपेशन है जो काम वगैरह करते हैं, or the keeping of any goods or merchandise, अब किसी भी किस्म की कोई चीज़ें रखना, मर्कंडाइज मीन्स हमारे पास गुड्स वगैरह हो गई, is injurious to the health, जो कि हमारे पास सेहत के लिए नुकसानकार है, और physical comfort of the community, या फिर हमारे पास जो जिस्मानी अनफिट महसूस करता है जो कम्युनिटी है उनके लिए, and that in consequence of such trade, अब वो जो व्यापार है या फिर ऑक्यूपेशन है उनको अंजाम देते वक्त या फिर उनके जो नतीजे निकलते हैं, कॉन्सिक्वेंस निकलते हैं, should be prohibited or regulated or such goods or merchandise should be removed or the keeping thereof regulated. अब ऐसे किस्म का जो धंधा है, ऐसे किस्म का जो काम वगैरह है उनको रोका जाए, उनको ऐसी चीज़ों से हमारे पास सच रेगुलेटेड, प्रोहिबिटेड और regulated such goods और मर्चेंडाइज शुड बी रिमूव्ड, वहाँ से हटाई जाए, और कीपिंग देयर ऑफ रेगुलेटेड, या फिर उनको जैसा कि रखा जाए जैसे वो उनको चला चलाया जा रहा है। आदि बात समझ में। There the construction of any building or disposal of any substance. अब किसी भी किस्म की जो कंस्ट्रक्शन हो रही है किसी भी हमारे पास घर वगैरह की, बिल्डिंग वगैरह की, या फिर कोई ऐसा मादा है जिसको खारिज करते हैं, डिस्पोज करते हैं, is is likely to occasion conflagration or explosion should be prevented or stopped. अब किसी भी किस्म का वही मादा जो खारिज होता है, फॉर एग्जांपल हमारे पास जो मिल्स हैं, फैक्ट्रीज हैं, उनसे जो भी हमारे पास किसी किस्म का कोई कचरा वगैरह निकलता है तो फिर वो जो इकट्ठा करते हैं वहाँ पर वो क्या करते हैं, कॉन्फ्लेग्रेशन हो जाती है। जैसा कि हमारे पास शुगर मिल से अगर कचरा बाहर फेंका जाता है किसी आम पब्लिक प्रॉपर्टी पर, किसी आम पब्लिक जगह पर, ठीक है, वो जो कचरा जो है उसमें ऐसा केमिकल होता है कि वो उनमें खुद ब खुद जो है आग लग जाती है, जो कि आग क्या बन जाती है, कॉन्फ्लेग्रेशन, जो कि बेकाबू हो जाती है। या फिर उसमें ऐसा कोई हमारे पास सब्सटेंस होता है जो कि उनसे धमाका भी हो सकता है। तो फिर ऐसी चीज़ों को रोकने के लिए that any building, tent or structure or any tree is in such a condition that it is likely to fade. अब कोई भी बिल्डिंग है, कोई टेंट है, कोई भी किसी किस्म का स्ट्रक्चर है, या फिर कोई हमारे पास ट्री है, दरख्त है, ठीक है, वो ऐसी सूरत में है कि वो ख़राब हो चुकी है, वो नाका नाकारा हो चुकी है, and thereby cause injury to persons living or carry carrying on business in the neighbourhood. अब उनकी वजह से जो इंजरी हो सकती है वहाँ पर जो लोग रह रहे हैं या फिर वहाँ पर जो पड़ोसी रह रहे हैं, अपना जो कारोबार वगैरह कर रहे हैं, उनको किसी किस्म की तकलीफ़ पहुँच सकती है, इंजरी पहुँच सकती है। Are passing by and that in consequence the removal, repair or support of such building, tent or structure or the removal or support of such tree is necessary. अब ऐसे किस्म की जो कॉन्सिक्वेंसेस है रिमूवल करने से, ठीक है, हम उनको रिपेयर करने से, उनको सपोर्ट करने से, उसका टेंट वगैरह जो स्ट्रक्चर है, ठीक है, ऐसे ही जो हमारे पास ट्रीज वगैरह है, ठीक है, उनको वहाँ से हटाने के लिए वो ज़रूरी है। दैट एनी टैंक, जो भी हमारे पास टैंक वगैरह, टांकी वगैरह होती है, वेल जो कुएँ वगैरह होते हैं, वेल, ठीक है, आर एक्सकावेशन मीन्स जो खुदाई की गई होती है माइनिंग के लिए, किसी भी ज़मीन से अगर किसी चीज़ को निकालने के लिए वहाँ से उनकी खुदाई की गई है और वहाँ पर क्या बनाया बनाया गया है। फॉर एग्ज़ाम्पल जहाँ पर आ, कोई हमारे पास पब्लिक प्लेस है, वहाँ पर किसी सैनिटरी या किसी हमारे पास निकाल सिस्टम के लिए कोई हमारे पास लाइन बनाई बिछाई बिछाई जा रही है, वहाँ पर जो है खुदाई की हुई की हुई है, तो फिर उनको बंद करना।
Excavation adjacent to any such way or public place should be fenced in such manner as to prevent danger arising to the public. अब जो वो जो टैंक है, टांकी है, कुआँ है या फिर जो एक्सकावेशन है, उनको बंद करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो पब्लिक प्लेस है, पब्लिक जो रास्ते हैं उनके बिल्कुल करीब लगता है, वो वहाँ पर कभी भी किसी भी किस्म का कोई हादसा हो सकता है। तो फिर उनको फेंस्ड किया जाएगा, मीन्स सराउंडेड विथ अ वाल, वहाँ पर दीवार बनाई जाएगी। अगर टैंक है तो फिर उन पर, उन पर क्या किया जाएगा, हमारे पास जो ढक्कन वगैरह बनते वो रखे जाएंगे। अगर कुआं है तो फिर उन पर ढक्कन रखे जाएंगे, या फिर उन पर चौतरफ उनकी दीवार बनाई जाए ताकि किसी को कोई नुकसान ना पहुंचे। That any dangerous animal should be destroyed, confined or otherwise dispose of. अगर किसी किस्म का कोई जानवर है, अगर वो हमारे पास आपे से बाहर हो गया है, वो आम लोगों को नुकसान पहुंचा रहा है, फॉर एग्जांपल हमारे पास कोई ऐसा जानवर है, फॉर एग्जांपल हमारे पास बफेलो है, ठीक है, बफेलो जो है वो ऐसी कंडीशन में आ गया है कि हमारे पास किसी भी इंसान को नुकसान पहुंचा सकता है, तो फिर उनके अगेंस्ट में magistrate अगर बेहतर समझे तो ये आर्डर कर सकता है कि इसको हमारे पास डिस्ट्रॉय किया जाए, उसको कन्फाइन मीन्स उसको कन्फाइन कर लें, आप उनको कस्टडी में ले लें, उनको हमारे पास किसी जगह पर सेफ जगह पर कन्फाइन करके रख लें बांध कर, और अदरवाइज डिस्पोज ऑफ, या फिर उनको हमारे पास किसी और जगह निकाल कर दें। Such magistrate may make a conditional order requesting requiring the person causing such obstruction or nuisance or carrying on such trade or occupation or keeping any such goods or merchandise or owning, possessing or controlling such building, tent, structure or tank, well or excavation or owning or possessing such animal or tree with within a time to be fixed in the order. अब अगर magistrate बेहतर समझे तो conditional order इनके अगेंस्ट में कर सकता है। कौन किस किस के अगेंस्ट में, जो कि हमारे पास नॉइजेंस कर रहे हैं, publicnuisance कर रहे हैं, जैसा कि कोई व्यापारी है, अगर व्यापार कर रहा है उनकी वजह से public nuisance हो रहा है, या फिर कोई ऐसी चीज़ें रख रहा है जिससे कि हमारे पास सेहत के लिए वो नुकसानकार है, या फिर अपने पास ऐसी चीज़ अपने कंट्रोल में रखता है, बिल्डिंग, टेंट, स्ट्रक्चर या टैंक, ठीक है, हमारे पास किसी भी किस्म की कोई सब्सटेंस वगैरह जिनसे पब्लिक को नुकसान पहुंच सकता है, या फिर कोई किस्म का कुआं है, खुदाई है, या फिर टैंक वगैरह है, टाँकी वगैरह है जो कि बिना ढक्कन के खुली पड़ी है, या फिर कोई ऐसा जानवर है उनके पास जो कि नुकसानकार है, या फिर कोई ऐसा ट्री वगैरह है दरख्त वगैरह है, ठीक है, within time to be fixed in order, तो फिर उनको आर्डर किया जाएगा जो कि उस आर्डर में टाइम मुकर्रर किया जाएगा, वक्त मुकर्रर किया जाएगा <clears throat> कि उनको क्या करें, to remove such obstruction and nuisance, कि आप जो ऐसी किस्म की जो ऑब्स्ट्रक्शन, जो रुकावट जो पैदा हुई है ना, उनको क्या करें, हटा दें, नुइजेंस, ठीक है। To desist, desist means abstain from carrying on or to remove or regulate in such manner as may be directed such trade or occupation. अब जो ऐसे किस्म का जो बिजनेस करते हैं, रेगुलेट करते हैं, चलाते हैं इसी तरीके से, ठीक है, उनको रिमूव करना, वहाँ से हटाना, सच ट्रेड और ऑक्यूपेशन, ठीक है, जैसा कि हमारे पास डायरेक्शन दी जाए। आ रही बात समझ में? To remove such goods और मर्केंडाइज, जो हमारे पास ऐसे किस्म की जो चीज़ें या फिर जो मर्केंडाइज वगैरह हैं, to regulate the keeping thereof in such manner as may be directed, उनको ऐसी सूरत हाल में उनको चलाया जाए जो कि उनको हुक्म दिया जाए। टू प्रिवेंट और स्टॉप इरेक्शन, अब जो तामीरात हो रही हैं उनको रोकना, उनको बंद करवाना, or to remove repair और सपोर्ट सच बिल्डिंग टेंट और स्ट्रक्चर, या फिर उनको रिमूव करना, उनको रिपेयर करवाना, उनको सपोर्ट करना, या फिर ऐसी बिल्डिंग टेंट स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर को हमारे पास। आ रही बात समझ में? To remove or support such tree, अब जो ट्री है उनको सपोर्ट करना कि वो ट्री जो है, फॉर एग्जांपल ये रास्ता है पब्लिक, इस रास्ते पर एक बहुत बड़ा दरख्त खड़ा है, ठीक है, अब ऐसी सूरत में ये एक दरख्त जो है कभी भी किसी भी पब्लिक पर गिर सकता है, तो फिर उनको सपोर्ट कर दें या फिर इस ट्री को वहाँ से रिमूव कर दें, वहाँ से हटा दें, मीन्स काट दें उनको। To alter the disposal of such substance, अब जो ऐसे किस्म की कोई चीज़ें हैं, सब्सटेंस है, उनका डिस्पोजल करना या फिर उनको अल्टर कर देना। आ रही बात समझ में? टू फेंस सच टैंक, ऐसे जो भी टैंकी वगैरह हैं, जो खुली वगैरह, खुली टैंकियाँ हैं, उनको दीवार, चौर दीवारी वगैरह लगाना। वेल एक्सकावेशन जो भी हैं, कुएँ वगैरह, जो खुदाई वगैरह है, एट द केस में भी फिर जो भी सूरत हाल हो। To destroy, confine and dispose of such dangerous animal in the manner provided in the said order. अब कोई जानवर है ऐसा ख़तरनाक, तो फिर उनको क्या कर दें, उनको डिस्ट्रॉय कर दें, मीन्स तबाह कर दें, उनको मार दें, या फिर उसको कन्फाइन कर दें, अपनी तहवील में ले लें, अपनी कस्टडी में ले लें, या डिस्पोज ऑफ कर दें, मीन्स उसको आगे आप दे दें, उसको निकाल कर दें, उसको कहीं और आप जो है रवाना कर दें, उसको भेज दें, जो कि तरीक़ेकार आर्डर में बताया गया। और if he objects so to do, अगर वो ऐसा करने से मना करे, ठीक है, ऑब्जेक्ट दे दे, वो ऐसा करने से मना कर दे, To appear before himself or other magistrate, to appear before himself or some other magistrate of the first class at a time and place to be fixed by the order. अब या तो फिर उस magistrate के पास वो अपीयर हो, या तो फिर उस magistrate के पास, ठीक है, आर सम अदर magistrate, या फिर किसी और magistrate के पास जो वक्त और जो जगह बताई गई है उसके मुताबिक जो आर्डर में बताई गई है। And move to have the order set aside or modified in the manner hereinafter provided, या फिर जो भी आर्डर जो है वो हमारे पास से किया गया है, मूव किया गया है, या फिर जो आर्डर मॉडिफाई किया गया, मीन्स आर्डर में किसी किस्म की कोई तरमीम की गई है, तब्दीली की गई है, जो आगे बताया गया है। आ रही बात समझिए। सब सेक्शन हमारे पास टू बात करता है no order duly made by a magistrate, जो कि एक magistrate ने आर्डर जो है वो जायज़ तौर पर कोई आर्डर बनाया है, आर्डर इशू किया है, ठीक है, कानूनी तौर पर जायज़ तौर पर कोई आर्डर अगर इशू किया है magistrate ने, तो फिर उनको अंडर दिस सेक्शन, इस सेक्शन के तहत shall be called in question in any civil court, ठीक है, तो फिर किसी भी सिविल कोर्ट में उनको, उनके ऊपर कोई क्वेश्चन, कोई सवाल नहीं उठाया जाएगा। आ रही बात समझ, यहाँ तक बात क्लियर है। अब एक एक्सप्लेनेशन दी गई है। एक्सप्लेनेशन मीन्स जो पब्लिक प्लेस है वो उनमें कौन कौन सी चीज़ें आ जाती हैं, जो स्टेट से बिलोंग्स करती हैं चीज़ें वो सब पब्लिक हमारे पास प्लेस में आ जाती हैं। जैसा कि हमारे पास camping grounds, camping grounds means क्या होता है, पड़ाव, ठीक है, पड़ाव लेना। आ रही बात, छुट्टी के दिन जो खीमा वगैरह लगाते हैं लोग, हमारे पास यहाँ नहीं लगाते, मगर बाहर जो यूरोप वगैरह में है वो छुट्टी के दिन हॉलीडेज़, स्पेशली ऑन हॉलीडेज़, वो बाहर जाके टेंट लगाते हैं और वहाँ पर जाके लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, वहाँ पर अपने सूरज वगैरह की वो गर्माइश वो लेते हैं। आ रही बात समझ। And grounds left unoccupied for sanitary, अब जो ग्राउंड्स जो छोड़ा गया है, खाली छोड़ा गया है किसके लिए, सैनिटरी के लिए, है जो हमारे पास सैनिटरी के काम के लिए छोड़ा गया है। आ रही बात समझ में। अब ये जो हमारे पास दिया गया है रिक्रिएटिव पर्पजेज, सैनिटरी या फिर रिक्रिएटिव। अब रिक्रिएटिव वर्ड क्या है, रिक्रिएटिव वर्ड मीन्स रिफ्रेशमेंट के लिए, जो सैनिटरी या फिर रिफ्रे रिक्रिएटिव पर मकसद के लिए जो भी जगहें खाली छोड़ी गई हैं वो सब पब्लिक प्लेस में आ जाती हैं। यहाँ तक बात क्लियर है। उसके बाद हम चले जाते हैं हमारे पास सेक्शन 134। 134 बात करता है सर्विस और नोटिफिकेशन और आर्डर। सबसेक्शन 1 बात करता है the order shall if practicable, जो आर्डर है अगर वो काबिल अमल है, be served on the person against whom it is made, उस शख्स के खिलाफ जो है सर्विस करवाई जाएगी जिसके अगेंस्ट में वो आर्डर पास हुआ है। In manner herein provided for service of a summons, जो कि जो कि तरीक़ेकार वहाँ हमारे पास आगे बताया गया है सर्विस वगैरह का, ठीक है। उन सर्विस जो समन्स की जो सर्विस जो होती है जैसे भी होती है बिल्कुल वैसे ही हमारे पास इस जो publicnuisance का आर्डर है वो भी इसी तरह ही समन वो हमारे पास सर्विस होगा, सर्व होगा उन उस शख्स पर जिसके लिए, जिसके अगेंस्ट में ये हमारे पास 133 का आर्डर पास होता है। If such order can not be served, अगर ऐसी किस्म का आर्डर सर्व नहीं होता, it shall be notified by proclamation published in such manner as provincial government may by rule direct. अब अगर ऐसी किस्म का कोई आर्डर सर्विस नहीं होता, फॉर एग्जांपल कोई एक अगेंस्ट में आर्डर पास हो जाता है, इसको नोटिस इशू है सब सेक्शन 1 के तहत, अगर हो गए तो ठीक है, अगर नहीं होते तो सब सेक्शन 2 के तहत क्या होगा, उनके अगेंस्ट में पब्लिकेशन आर्डर होगा कि इनके अगेंस्ट में इश्तिहार वगैरह दिए जाएँ कि आपके अगेंस्ट में ये आर्डर पास हुआ है, आप ऐसा ना करें, ठीक है। जो कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट, जो कि सूबाई हुकूमत जैसे कि वो रूल वगैरह बनाए, उन रूल के तहत वो पब्लिकेशन होगी। And a copy thereof shall be stuck up, और ऐसी किस्म की जो आर्डर हुआ है वो वहाँ पर हमारे पास चिपकाई जाएगी। कहाँ पर? एट सच प्लेस, ऐसी जगह पर, आर प्लेसेस, और ऐसी जगहों पर, एज मे बी फिटेस्ट, जो कि मुनासिब हो, जो कि हमारे पास, अ, फिट हो, for conveying the information to such person, ऐसे शख्स तक, अ, हमारे पास है जो मालूमात है उनकी रसाई के मकसद के लिए। आ रही बात समझ में? अब नोटिस के बिना किसी के अगेंस्ट में ऐसा आर्डर निकालना वो हमारे पास इलीगल हो जाएगा। ये आप एक अथॉरिटी पढ़ लेना, हमारे पास two thousand, two thousand Y L R page number जो है हमारे पास 2803, ये है कि अगर आपने नोटिस नहीं किए, ठीक है, नोटिस आपने जो सर्विस कराई वो इफ़ेक्ट अगर वो इशू हुए, नोटिस तो इशू हुए मगर वो फैल गए, वहाँ पर नहीं पहुँचे उनकर उन तक, तो फिर order of removal of obstruction without notice was illegal, तो फिर वो इलीगल हो जाएगा। यहाँ तक बात क्लियर है। अब चले जाते हैं सेक्शन नंबर हमारे पास 135। Section 135 क्या बात करता है? Person to whom order is addressed to obey or show cause or claim jury. अब यहाँ पर तीन चीज़ें आ जाती हैं कि जिस शख्स के अगेंस्ट में जो आर्डर जो है वो एड्रेस किया गया है, वो सर्विस करवाई गई है, वो उनको क्या करे, ओबे करे, उनको मान ले और परफॉर्म कर ले उनको जैसा कि आर्डर में लिखा गया है। फॉर एग्जांपल किसी एक अगेंस्ट में आर्डर हुआ है कि आप जो है publicnuisance कर रहे हैं। कैसे publicnuisance कर रहे हैं? आपने पब्लिक रोड पर कोई खुदाई वगैरह करके रखी है या फिर कोई बिल्डिंग ऐसी तामीर करवा रहे हैं जिनका मटेरियल जो है वो पब्लिक पाथ पर पड़ा है, आप उनको हटा दें। पहली बात तो ये है कि ये इनको हटा दे, ठीक है। और शो काज, या तो फिर वो अपनी वजह बताए कि ये क्यों ऐसा कर रहे हैं, या फिर तीसरी बात ये कि वो हमारे पास जूरी क्लेम करे। अब जूरी क्या है, वर्ड जूरी क्या है? A body of citizens sworn to give a true verdict. और अब जो लोग जो है ना, जूरी किस किस की बनेगी, जूरी होती क्या है पहले आप ये समझ लें। जूरी मीन्स हमारे पास दो, हम, कम से कम पांच लोगों की हमारे पास जूरी होती है, जिसके अंदर आम लोग होते हैं। कम से कम तीन जो लोग जो है वो किसके होते हैं, पब्लिक सर्वेंट होते हैं, और दो जो है वो जो हमारे पास अप्लीकेंट है उनके जो लोग होंगे। ये जूरी का क्या काम है, ये जूरी जो है ये मिलकर एक फैसला देगी। ये तीन जो है गवर्नमेंट के होंगे, पब्लिक सर्वेंट होंगे, इनमें से एक जो है वो फोरमैन होगा। क्या होगा? फोरमैन। फोरमैन मीन्स निगरान, और दो जो है वो मेंबर होंगे। आ रही बात समझिए, दो गवर्नमेंट के मेंबर और दो एप्लीकेंट के मेंबर और एक हमारे पास गवर्नमेंट का निगरान। यहाँ तक बात क्लियर है, पांच मिलकर फैसला करेंगे। आ रही बात समझ में? The person against whom such order is made shall perform within the time and in the manner specified in the order the act directed thereby. अब जो वक्त इनको बताया गया है, ठीक है, जो हमारे पास तरीक़ेकार स्पेसिफाई किया गया आर्डर में, उनके ऊपर वो अमल करे, उसको परफॉर्म करे। नंबर टू पर appear in accordance with such order and either show cause against the same, और खुद आके पेश हो जाता है कोर्ट में, ठीक है, और ऐसे आर्डर के अगेंस्ट में अपना जो है जवाब देता है, वजह बताता है ऐसा करने का, ठीक है। Or apply to magistrate by whom it was made to appoint a jury to whether he whether the same is reasonable and proper. अब जो है जूरी क्लेम करता है कि ऐसा कोई जूरी बनाई जाए, ठीक है, कि ये जो है एप्लीकेशन जो है वो रीज़नेबल या प्रॉपर है या नहीं है। यहाँ तक बात क्लियर है। अब मैं आपको बताता हूँ कि जूरी किस किस की होगी। दो हमारे पास तीन मेंबर किसके होंगे, एक हमारे पास फोरमैन होगा, या फिर आगे हम चल के देख लेते हैं हमारे पास कि जूरी कौन कौन होगा, वो आगे आ जाएगा, बात यहाँ तक क्लियर हो जाएगी, ठीक है। वो आगे सेक्शन हमारे पास 138 के अंदर आ जाएगा कि जूरी कैसी बनाई जाएगी। अरे बस जब जूरी क्लेम होता है।
Section 136, section 136 कहता है consequence of his failing to do so, अगर ऐसा करने से वो फेल जाता है तो फिर क्या होगा। If such person does not perform such act, अगर कोई शख्स ऐसा अमल करने से जो है वो क्या, वो ऐसा अमल नहीं करता है, ऐसा काम नहीं करता है, और अपीयर या फिर वो पेश नहीं होता है, एंड शो काज अपना अब जो जवाब जो है वो जमा नहीं करता है, अपना ऑब्जेक्शन नहीं देता है, और apply for sir for the appointment of a jury as required by section 135, जो कि 35 के तहत अगर उसको जूरी क्लेम करनी थी, अगर वो भी उसने जूरी क्लेम नहीं की, अपॉइंटमेंट के लिए कोई एप्लीकेशन नहीं दी, कोई अब इसने अप्लाई नहीं किया, he shall be liable to the penalty, वो जो है वो पेनल्टी के हमारे पास लायबल होगा। ठीक है, आ रही बात समझ में। Prescribed in that behalf in section 188 of the Pakistan Penal Code. Pakistan Penal Code के सेक्शन जो है 188 के अंदर जो बताया गया है उसके तहत इसके अगेंस्ट में इनको पेनल्टी दी जाए, देनी पड़ेगी। ठीक है, पेनल्टी। अब 188 सेक्शन क्या डील करता है, disobedience to order duly promulgate by the public servant. अब जो पब्लिक सर्वेंट है उन्होंने जो किसी किस्म का कोई आर्डर किया उनको डिसओबे जो करते हैं लोग, उनके अगेंस्ट में ये पेनल्टी दी जाती है इस सेक्शन के तहत। ठीक है, and the order shall be made absolute, और जो आर्डर है, जो आर्डर बना है वो एब्सोल्यूट होगा, मीन्स उसको किसी भी किस्म का कोई भी क्वेश्चन कहीं भी नहीं किया जाएगा, मीन्स फाइनलिटी है, with no implication to change, किसी भी किस्म की कोई हमारे पास तोहमत नहीं लगेगी इनको चेंज करने के लिए, वो खालस और हितमी है। सेक्शन 137 बात करता है, आ जाएं वन, सेक्शन 130 के ऊपर, procedure where he appears and show cause. अब क्या तरीक़ेकार होगा जब वो पेश होता है और अपना जवाब दाखिल करता है, शो काज देता है, अपनी वजह बताता है। If he appears and show cause against the order, अगर वो पेश होता है और अपना जवाब दाखिल करता है, the magistrate shall take evidence, जो magistrate है वो गवाही लेगा in the manner provided in chapter 20। अब जो चैप्टर 20 जो है CRPC की बात कर रहा है, ठीक है, CRPC के चैप्टर 20 जो है trial of cases by magistrate, जो magistrate जो केसेस चलाते हैं, जो ट्रायल करता है, ठीक है, उनके बारे में जो तरीक़ेकार है वो अपनी एविडेंस वगैरह लेगा। ठीक है, सब सेक्शन 2 बात करता है if If the magistrate is satisfied that that the order is not reasonable and proper, अगर वो magistrate जो है वो मुतमिन हो जाए कि आर्डर जो है वो रीज़नेबल और प्रॉपर नहीं है, अरे भाई जो मुनासिब नहीं है, no further procedure shall be taken in the case, ऐसी सूरत में किसी भी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। If the magistrate is not so satisfied the order shall be made absolute. अब magistrate अगर मुतमिन नहीं होता, ठीक है, तो फिर आर्डर जो है वो क्या हो जाएगा, सेटिस्फाई जो हमारे पास एब्सोल्यूट रहेगा, आर्डर जो है एब्सोल्यूट रहेगा। ये किन सूरतों में, जब सब सेक्शन 1 के तहत जो शख्स, जिस शख्स के अगेंस्ट में आर्डर पे पास हुआ है वो शख्स आता है और अपने ऑब्जेक्शन और अपने शोकाज देता है और magistrate मुतमिन हो जाता है कि वाकई इसने तो ऐसी कोई न्यूसेंस नहीं क्रिएट की, public nuisance क्रिएट नहीं की, तो फिर वो आर्डर जो है वहीं पर ही ख़त्म किया जाएगा, कोश किया जाएगा, आर्मी क्वॉशमेंट ऑफ हमारे पास प्रोसीडिंग्स, और किसी भी किस्म की कोई प्रोसीडिंग नहीं की जाए आगे। अगर magistrate मुतमिन नहीं होते उनके ऑब्जेक्शन से तो फिर वो आर्डर जो है वो एब्सोल्यूट माना जाएगा, मीन्स मुकम्मल माना जाएगा, हतमी माना जाएगा। यहाँ तक बात क्लियर है। उसके बाद चले जाते हैं हमारे पास सेक्शन 138। सेक्शन 138 क्या बात करता है, procedure where he claims jury. अब क्या तरीक़ेकार होगा जब वो जूरी क्लेम करता है, ठीक है। तीसरी बात पर हम आ जाते हैं। ऑन रिसीविंग एप्लीकेशन, अगर अ, अ, कोई एप्लीकेशन देता है जिसके अगेंस्ट में ऐसा आर्डर हुआ है, वो एप्लीकेशन देता है जूरी की under section 135 to appoint a jury, ठीक है। अंडर सेक्शन 135 के तहत वो जूरी क्लेम करता है। द magistrate शल, तो फिर magistrate जो है वो क्या करेगा, forthwith appoint a jury consisting of an uneven number of persons not less than 5। अब जो है magistrate जो है वो फ़ौरन ही एक जूरी हमारे पास बना देगा, आ रही बात समझ में, जिसके अनइवन नंबर हो, जो, जो कि गैर बराबर हो। गैर बराबर किसको कहते हैं, एक जो है गैर बराबर है, तीन गैर बराबर है, पाँच गैर बराबर है, सात गैर बराबर है, आ रही बात समझ, नौ गैर बराबर है, मीन्स बराबर ना हो। अगर इनको तकसीम किया जाए तो एक तरफ और दूसरे तरफ बराबर के मेंबर ना हो। फॉर एग्जांपल पाँच है, पाँच को दो में तकसीम किया जाए तो कितने आ जाएंगे, एक तरफ दो आ जाएंगे, दूसरी तरफ तीन आ जाएंगे। यहाँ तक बात क्लियर है। ऑफ कम से कम पाँच लोग होने चाहिए। Of whom the four men and one half of the remaining members shall be nominated by such magistrate. अब जो एक जो है उनमें से निगरानकार होगा और बाकी जो बचते हैं उनमें से हाफ जो है वो magistrate अपॉइंट करेगा। यहाँ तक बात क्लियर है।
ये आप देख लें। अब जो है टोटल कितने, कम से कम पाँच मेंबर करने, कितने, फाइव मेंबर करने। इनमें से एक निगरान होगा, ठीक है, कोई भी एक निगरान नाम दे दें, फॉर एग्जांपल कोई एक निगरान होगा वो भी magistrate करेगा। बाकी कितने बचे, चार, चार में से half, one and half means दो, ठीक है। ये अब तीन कौन के, फॉर एग्जांपल पहला किसने अपॉइंट किया, magistrate ने, उसके अलावा दो जो बच गए, हाँ, जो हमारे पास बाकी जो बच गए उनमें से हाफ। एक बार और मैं समझा देता हूँ आपको, टोटल कितने, फॉर एग्जांपल पाँच अपॉइंट करने, फाइव अपॉइंट करने, ठीक है। इनमें से कितने, एक फॉरमैन करना है, कितना, एक फॉरमैन करना है, बाकी जो बचा है उनमें से आधा magistrate अपॉइंट करेगा। बाकी कितने बचे हैं, बाकी बचे हैं चार। आ रही बात समझ में, चार बचे, चार का आधा कितना होगा, दो होगा। मीन्स एक ये अपॉइंट किया magistrate ने फॉरमैन, फॉरमैन क्या होता है, फॉरमैन मीन्स निगरान, ठीक है, और बाकी दो भी magistrate अपॉइंट करेगा। जैसा कि मैं आपको नाम बता देता हूँ, फॉरमैन magistrate ने अपॉइंट किया किसको, Arjun को, ठीक है, दो और अपॉइंट किए, ठीक है, दो और मेंबर अपॉइंट किए, जैसा कि हमारे पास अली और हसन, ये अपॉइंट किए दो, ठीक है। ये किसने अपॉइंट किए, magistrate ने अपॉइंट किए। बाकी बच गए दो हाफ रिमेनिंग, वो एप्लीकेंट अपॉइंट करेगा। जैसा कि एप्लीकेंट अपॉइंट करता है नंबर फोर किसको, एहसान, और नंबर फाइव सबा, ठीक है, ये अपॉइंट करता है। अब ये सब मिलकर फैसला करेंगे, ठीक है, उन, उनसे जो भी मेजॉरिटी में जो फैसला आएगा वो जूरी का फाइनल फैसला होगा। यहाँ तक बात क्लियर है। And other members by the applicant, यहाँ तक बात क्लियर है। Summon such foreman and members to attend at such place and time if the magistrate thinks fit. अब जो फॉरमैन है, जो निगरान है, उन पांचों में से एक निगरान है, मीन्स बाकी चार जो है वो मेंबर है, उनको क्या करेगा कोर्ट, magistrate नोटिस इशू करेगा कि आप आएँ, ऐसी जूरी अटेंड करें ऐसे मखसूस वक्त और मखसूस जगह पर। यहाँ तक बात क्लियर है। Fix a time within such which they are to return their verdict, और टाइम जो है वो मुकर्रर किया जाएगा कि आप इस वक्त के अंदर अपना वर्डिक्ट दें, मीन्स अपना फैसला दें। The time so fixed में, जो वक्त मुकर्रर किया गया है, फॉर गुड काज शोन, जो कि अच्छी वजह बताई गई है, बी एक्सटेंडेड, The time so fixed में जो वक्त हमारे पास मुकर्रर किया गया है, जो वक्त का तयन मुकर्रर किया गया है, ठीक है, फॉर गुड काज शोन, अगर इनके ऊपर अच्छे वजूहात बताए जाते हैं, अच्छे सबब दिखाए जाते हैं, बी एक्सटेंडेड, तो फिर वक्त जो है वो बढ़ाया जाएगा बाय द magistrate. Magistrate जो है उनको उनका जो वक्त जो है वो बढ़ा सकता है उनका। फॉर एग्जांपल इनको जूरी को कितने दिन का वक्त दिया था, इन जूरी को 10 दिन का वक्त दिया था कि आप फैसला इन, इनके ऊपर करके दें, मगर वो हमारे पास गुड काज देते हैं, शो शोन करते हैं, गुड काज दिखाते हैं कि हम इस 10 दिन के अंदर नहीं कर सकते, तो फिर इनको कुछ और भी टाइम बढ़ाया जा सकता है, जैसा कि हमारे पास 15 दिन का वक्त दिया जा सकता है। यहाँ तक बात क्लियर है, जैसा कि magistrate बेहतर समझे। Procedure where jury finds magistrate order to be reasonable. अब जूरी जो है वो क्या कर ले, वो इस नतीजे पे पहुंच जाए कि जो magistrate का जो आर्डर है वो रीजनेबल है। आ रही बात समझ में? If the jury or majority of the jurors find that the order of the magistrate is reasonable and proper as original made, जो magistrate ने जो आर्डर पास किया है ना वो बिल्कुल फिट है, दुरुस्त है, और सब्जेक्ट टू मॉडिफिकेशन, या फिर उसमें किसी किस्म की छोटी सी हमारे पास क्या तरमीम कर देना, चेंजिंग कर लेना, वो जो magistrate एक्सेप्ट, जो कि magistrate उनको कबूल कर लेता है। जब magistrate shall make the order absolute, उसके बाद magistrate जो है आर्डर को क्या कर लेगा, एब्सोल्यूट कर लेगा, ठीक है, हतमी कर देगा, subject to such modification if any, अगर उसमें किसी किस्म की कोई तरमीम आती है तो फिर उनको नज़र में रखते हुए, ठीक है। In other cases no further proceeding shall be taken under this chapter. इसके इस, इस सूरत हाल में किसी भी किस्म की कोई भी और कोई कार्रवाई नहीं होगी इस चैप्टर के तहत। यहाँ तक बात क्लियर है, बिल्कुल सिंपल है, थोड़ा लेंदी है, पर आपने सेक्शन वाइज एक एक सेक्शन अच्छी तरीके से पढ़ना है। जब आप पढ़ने बैठते हैं तो आपको एक एक सेक्शन, एक एक वर्ड जो है आपके लिए बहुत कीमती होता है। Section 139 E, procedure where existence of public right is denied. अब क्या तरीक़ेकार होगा जबकि पब्लिक राइट जो है डिनाई किया जाता है। अब जब पब्लिक राइट डिनाई किया जाता है वन सेक्शन 133 सेक्शन के तहत अगर हमारे पास कोई आर्डर पास हुआ है publicnuisance का, ठीक है, before proceeding of section 137 और 138 से पहले जब प्रोसीडिंग्स करनी है उनसे पहले अगर ये बात आ जाती है कि जिसके अगेंस्ट में ऐसा आर्डर पास हुआ है वो ऐसा पब्लिक राइट को डिनाई कर रहा है, वो इनकार कर रहा है, मीन्स ए के अगेंस्ट में कोई आर्डर पास हुआ है ऐसा publicnuisance का, मगर ए जो है सिविल कोर्ट चला गया है कि सर ये यहाँ तो पब्लिक राइट है ही नहीं, मैं डिनाई कर रहा हूँ, ये तो मेरी अपनी प्रॉपर्टी है, तो फिर उनको डिसाइड करते वक्त ये क्या कर दिया जाएगा, इनको हमारे इन जो इन इस जो प्रोसीडिंग्स है उनको इंक्वायरी में लाया जाएगा कि ये इनको इंक्वायरी की जाए। सिविल कोर्ट में वो जाता है या नहीं जाता है, मगर ऐसी पब्लिक राइट का वो डिनाई करता है तो फिर उनमें इंक्वायरी की जाएगी। आ रही बात समझ में? आ, आ जाए, आगे चलते हैं। सब सेक्शन 2 बात करता है, इसकी बेयर रीडिंग कर लूँ मैं, आज मैं इसकी बेयर रीडिंग भी कर लेता हूँ। Where an order is made under section 133 for the purpose of preventing obstruction, किसी भी किस्म का कोई 133 के अंदर कोई आर्डर पास होता है, आ रही बात समझ में, तो फिर against whom the order was made, question him as to whether he denies the existence of any public right in respect of the way, channel, river or place, and if he does so, the magistrate shall before proceedings in inquire into the matter. तो फिर magistrate जो है 137 और 138 की इंक्वायरी हमारे पास उसकी जो हमारे पास मैनर जो बताया गया है सेक्शन के अंदर 137 और 138 के अंदर, उससे पहले उसकी मैटर के अंदर इंक्वायरी करेगा कि ये जो हमारे पास डिनाई कर रहा है क्या ये डिनाई इनका जीनियन है या नहीं। सब सेक्शन टू, सब सेक्शन 2 बात करता है, if in such inquiry the magistrate find that there is any reliable evidence in support of such denial. अगर magistrate इंक्वायरी के बाद अगर उनको ये लगता है कि हमारे पास काबिल एतमाद गवाही है और सपोर्ट करती है ऐसे डिनाइल को, he shall stay the proceeding, तो फिर वो ऐसे किस्म की प्रोसीडिंग जो उनको क्या कर देगा, स्टे कर देगा, उनको फ़िलहाल इल्तवा कर देगा, इनको मुलतवी कर देगा। Until the matter of the existence of such right has been decided by a competent civil court. वो जो सिविल कोर्ट है जब तक उनसे वो डिसाइड नहीं हो जाता है एग्जिस्टेंस ऑफ राइट, तब तक वो जो हमारे पास स्टे रहेगा उनके ऊपर। ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर है, जो सिविल कोर्ट में वो गया है। ठीक है, if he finds that there is no such evidence, अगर वो मुतमिन हो जाता है कि ऐसी कोई भी गवाही नहीं है, he shall proceed as laid down in section 137 और section 138 as the case may be, तो फिर वो अपनी कार्रवाई को आगे चलाएगा और सेक्शन 137 और 138 की भी प्रोसीडिंग्स वो मुकम्मल करेगा जो कि उनको रिक्वायरमेंट है। सेक्शन हमारे पास सब सेक्शन 3 में चले जाते हैं। सब सेक्शन 3 बात करता है, a person who has on being question by the magistrate under sub section 1 fail to deny the existence of a public right of nature therein referred to. अगर सब सेक्शन 1 के अंदर जब उनसे कोई सवालात किया जाता है, जब वो अपीयर होता है, ठीक है, और वो इस बात में नाकाम हो जाता है कि पब्लिक राइट की एग्जिस्टेंस डिनाई नहीं कर पा रहा है, उनकी नेचर नहीं बता रहा है, ठीक है, और who having made such denial, और अगर उसने ऐसी किस्म का कोई डिनाई किया है पब्लिक राइट से कि ऐसी कोई किस्म का कोई भी यहाँ पर पब्लिक राइट नहीं है, ये मेरी अपनी प्रॉपर्टी है, या फिर किसी और किस्म का कोई जवाब वो दाखिल करता है, has failed to adduce every reliable evidence in support thereof, और उनकी फेवर में कोई भी हमारे पास रिलायबल काबिल एतमाद गवाही पेश नहीं करता है, shall not in subsequent proceedings be permitted to make any such denial, तो फिर बाद में वो चलकर सब्सिक्वेंटली वो किसी भी किस्म की उनको कोई इजाज़त नहीं होगी कि वो उस राइट को डिनाई करे। Nor shall any question in respect of the existence of any such public right be inquired into by any jury appointed under section 138। तो फिर उसके बाद किसी भी किस्म का कोई पब्लिक राइट से डिनाइल की एग्जिस्टेंस के बारे में किसी भी किस्म का कोई भी सवाल या इंक्वायरी नहीं की जाएगी जो कि अपॉइंट हुई है हमारे पास जूरी 138 के तहत जो जूरी अपॉइंट हुई है उनसे। आ रही बात समझे, यहाँ तक बात क्लियर है। उसके बाद चले जाते हैं हम सेक्शन 140। अब सेक्शन 140 क्या बात करता है, procedure on order being made absolute. जब अब जब आर्डर हमारे पास एब्सोल्यूट हो गया है तो फिर अब क्या तरीक़ेकार होगा, आइए देख लेते हैं। When an order has been made absolute under section 136, section 137 और 139, ठीक है, अगर इन सेक्शन के तहत अगर आर्डर एब्सोल्यूट बना हमारे पास हो गया है, पास हो गया है, the magistrate shall give notice of same to person against whom the order was made. तो फिर आ, जो है magistrate क्या करेगा, नोटिस इशू करेगा उस पर्सन के खिलाफ जिसके अगेंस्ट में, जिसके खिलाफ ये आर्डर पास हुआ है। And shall further require him to perform the act directed by the order within a time to be fixed in the notice. अब उनसे वो तलब किया जाएगा कि आप जो है जो आर्डर में जो आपको हुक्म दिया गया है जो आर्डर में, वो उनको आप परफॉर्म करें जो वक्त बताया गया उन वक्त के अंदर। यहाँ तक बात क्लियर है। एंड इन्फॉर्म हिम दैट, और उनको इतला भी दी जाए, उनको ये भी बताया जाए इन केस ऑफ डिसोबीडियंस, अगर आप उनको नहीं मानते, आप उसको डिसओबीडियंट, डिसोबीडियंस में चले जाते हैं, आप, आप उनको तस्लीम नहीं करते उस आर्डर को, ठीक है, he will be liable to the penalty, तो फिर उनको जुर्माना भरना पड़ेगा, provided by section 188 of the Pakistan penal code. अब पाकिस्तान पेनल कोड की जो सेक्शन है 188 के तहत, वो उनके तहत उनको जुर्माना देना पड़ेगा। Consequences of disobedience to order, अब क्या हमारे पास ये कॉन्सिक्वेंसेस है अगर आप आर्डर की खिलाफ वर्जी करते हैं, अगर आर्डर को आप नहीं मानते, ठीक है, ये आप थोड़ा देख लेना।
ये बिल्कुल आसान है। If such act is not performed within the time fixed, अगर जो वक्त मुकर्रर किया गया उस वक्त के अंदर वो काम वो शख्स नहीं करता है, ठीक है, आ रही बात समझ में, ये आप देख लेना, बिल्कुल आसान है। सब सेक्शन 3 बात करता है no suit shall lie in respect of anything done in good faith under this section. अब जो भी हमारे पास काम किया गया है इस सेक्शन के तहत उसको हमारे पास गुड फेथ में उसके अगेंस्ट में किसी भी किस्म का कोई भी सूट नहीं होगा। यहाँ तक बात क्लियर है। फिर चलें आगे 141, ये बिल्कुल आसान है। आप सेक्शन हमारे पास 140 का सब सेक्शन 2 देख लें कि कौन सी क्वेश्चन बता रहा है कि आर्डर की, आ रही बात समझिए। फिर भी मैं आपको बता दूँ, magistrate may cause it to be performed, ठीक है, magistrate जो है उनको कहेगा कि आप ये काम करें, and may recover the cost of performing it, और ऐसा करने के लिए जो भी खर्चा हुआ वो भी उनसे वसूल किया जाए। Either by the state of any building, फिर किसी भी तरीके से जो भी हमारे पास बिल्डिंग वगैरह है, गुड्स और other property removed by his order, ठीक है, जो इनसे इनके आर्डर के हमारे इनके आर्डर पर जो रिमूव किया गया वहाँ से हटाया गया है, आर बाय डिस्ट्रेस। अब डिस्ट्रेस वर्ड जो है ना, इसके लिए मैं सेक्शन ये पढ़ा रहा हूँ आपको। डिस्ट्रेस क्या होता है? डिस्ट्रेस काफ़ी बच्चे जो कहते हैं सर डिस्ट्रेस मीन्स किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं, distress means seizure a security, उसकी किसी भी किस्म की कोई प्रॉपर्टी जो है वो जब्त कर देना, and sale of any other movable property of such person, ऐसे शख्स की किसी भी कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी जो है उनको फरोख्त करके within or without the local limits of such magistrate jurisdiction. अब जो magistrate जो के दायरा इख्तियार में अगर किसी की कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी आती है या फिर किसी और magistrate के पास के दायरा इख्तियार में अगर उसकी कोई भी प्रॉपर्टी आ रही है उनको बेच दिया जाए। If such other property is without such limits, अगर वो magistrate किसी और जो प्रॉपर्टी है उस शख्स की वो किसी और magistrate की जुरिस्डिक्शन में है, the order shall authorize its attachment and sale when endorsed by the magistrate within the local limits of whose jurisdiction the property to be attached is found. जिस magistrate की जुरिस्डिक्शन में वो प्रॉपर्टी मिली है उनको क्या किया जाएगा, इख्तियार दिए जाएंगे अटैचमेंट की कि सेल किया जाए, क्योंकि इस शख्स ने इस आर्डर की खिलाफ वर्जी की है, इस शख्स ने इस आर्डर को नहीं माना है। अब जो हमने रिमूव किया है, जो public nuisance हमने हटाया है गवर्नमेंट के खर्चे पर, अब वो उनका खर्चा जो है वो हमारे पास वो देगा जिस शख्स के अगेंस्ट में आर्डर पास हुआ है। अब उनका खर्चा उनकी प्रॉपर्टी बेच के वसूल किया जाएगा। यहाँ तक बात क्लियर है।
Section 141 procedure on failure to appoint jury or omission to return verdict. अब क्या तरीक़ेकार होगा अगर जो एप्लीकेंट जो है वो फेल हो जाता है, नाकाम हो जाता है जूरी अपॉइंट करने के लिए, अपॉइंट नहीं करता है, या फिर वो हमारे पास जो जूरी अपॉइंट की है उनकी जो वर्डिक्ट है वो वापस रिटर्न नहीं होती है magistrate को। If the applicant by neglect or otherwise, अगर जो एप्लीकेंट है वो क्या कर रहा है, निगलेक्ट कर रहा है, ठीक है, नाफरमानी कर रहा है, नहीं मान रहा उस बात को, और prevents the appointment of the jury, या खुद अपने आप को रोकता है ऐसी जूरी को अपॉइंट करने से, or if from any cause the jury appointed do not return their verdict, ठीक है, या फिर किसी भी वजह से जो जूरी उसने अपॉइंट की उसका फैसला नहीं आ रहा वापस with in the time fixed, जो वक्त मुकर्रर किया गया उन वक्त के अंदर उनका फैसला नहीं आ रहा। Within such further time as the magistrate may in his discretion allow, जो कि हमारे पास Section 138 sub section 2 के तहत अगर जूरी अपॉइंट हमारे पास हुई थी और 138 2 के तहत अगर वो कहते थे कि हमें ज़्यादा वक्त दिया जाए तो फिर जो वक्त बढ़ा के दिया था उस वक्त के अंदर the magistrate may pass such order as he thinks fit, तो फिर उनके ऊपर magistrate जैसा कि मुनासिब समझे उनके ऊपर आर्डर जारी करेगा, हुक्म जारी करेगा। And such order shall be executed in the manner provided by section 140। अब जो 140 सेक्शन के अंदर जो भी तरीके का बताया है उनके तहत उनकी क्या होगी, एग्जीक्यूशन होगी। यहाँ तक बात क्लियर है। अब चले जाते हैं सेक्शन वन फोर हमारे पास 42 इंजंक्शन पेंडिंग इंक्वायरी। अब जो इंक्वायरी है, इंक्वायरी अगर पेंडिंग में है तो फिर उनके दौरान इंजंक्शन निकालना हुआ कोर्ट से। आ रही बात समझ में? If a magistrate making an order under section 133 considers that that immediate measures should be taken to prevent imminent danger or injury of a serious kind to the public. अब magistrate अगर वो बेहतर समझता है जो कि इन्होंने आर्डर निकाला है 133 के तहत, अगर वो बेहतर हमारे पास ये समझता है, कंसिडर करता है कि हमारे पास फ़ौरन कोई इकदाम लिए जाएं, ऐसी जो है हमारे पास कोई एमिनेंट डेंजर, कोई हमारे पास ख़तरा जो है मूल हम लें, जो कोई ख़तरा अगर कोई होने वाला है या कुछ होने वाला उनको रोकना, ठीक है, किसी किस्म के ख़तरे को रोकना, or injury of a serious kind, या फिर संजीदगी किस्म, संजीदगी से जो भी ऐसे किस्म का कोई सीरियस किस्म का कोई इंजरी पहुंचने वाली हो टू द पब्लिक, जो आम हमारे पास पब्लिक है उनको। He may whether a jury is to be or has appointed or not. अब कोई जूरी अपॉइंट की गई है या फिर अपॉइंट नहीं की गई, issue such an injunction to the person against whom the order was made. अब जिस शख्स के अगेंस्ट में जो आर्डर पास हुआ है उसको इंजंक्शन दी जाएगी। इंजंक्शन वर्ड की मीनिंग क्या है? हिदायत। उनको हिदायत दी जाएगी। क्या हिदायत दी जाएगी? As is required to obviate, उन जैसा कि उनसे तलब किया गया था कि आप रोक लें। ऑब्विएट मीन्स किसी चीज़ को रोकना, और प्रिवेंट या फिर उनको ख़त्म करना, रोकना, सच डेंजर ऐसे किस्म के ख़तरे को, और injury pending the determination of the matter, जो कि ये मैटर जो है वो पेंडिंग चल रहा है, तब तक ऐसे किस्म की कोई भी आप हमारे पास ऐसा अमल ना करें जो कि हमारे पास पब्लिक, हमारे पास वो हमारे पास जो आम जो पब्लिक है उनको कोई किसी किस्म का कोई इंजरी वगैरह हो उनके लिए, तब तक आप इस चीज़ को, जो चीज़ जहाँ है वो चीज़ वहाँ रहे। इंजंक्शन का क्या मतलब? हिदायत। हिदायत क्या होती है? स्टेटस को मीन्स जो चीज़ जहाँ है वो चीज़ वहीं रहनी चाहिए, एज इट, वही होता है हमारे पास injunction. And default of such of such person forthwith obeying such injunction, अगर ऐसे हमारे पास है जो फ़ौरन जो जल्दी में जो इंजंक्शन जारी की है उनको अगर वो क्या करता है, उनके डिफ़ॉल्ट में आ जाता है, उनको ओबे नहीं करता है, the magistrate may himself use, तो magistrate वो खुद ब खुद क्या करेगा, वो यूज़ करेगा काज टू बी यूज या फिर जो भी वजह बने इस्तेमाल करने की, such means as he thinks fit to obviate, जैसा कि वो मुनासिब समझे, जैसा कि उसको बेहतर लगे उस, उसको रोकने के लिए, उस जो ख़तरा है उनको रोकने के लिए, ऐसी किस्म की जो इंजरी है, ठीक है, उनको रोकने के लिए, ठीक है, वो फ़ौरन ही कोई न कोई उपाय लेगा, यहाँ तक बात कोई ना कोई इकदामात लेगा, वो इमीडिएट मेजर्स ले सकता है किसी भी किस्म का, ठीक है। अगर वो इंजंक्शन फॉर एग्जांपल कोई ए है, ए, ए के अगेंस्ट में आर्डर पास हुआ था public nuisance था कि, ठीक है, मगर अब कोर्ट को ये लगता है कि ये जो है शख्स कभी भी किसी किस्म का कोई ख़तरा इनसे हमारे पास रह रहा है, तो फिर इनके अगेंस्ट में इंजंक्शन आर्डर पास किया है कोर्ट ने कि आप जो चीज़ जहाँ है वहाँ रहने दें जब तक इस मैटर की इंक्वायरी का फैसला नहीं आ जाता, ये मैटर का हमारे पास डिटर्मिनेशन नहीं हो जाता है, ठीक है। मगर फिर भी ये नहीं मानता है तो फिर magistrate को जो बेहतर लगे वो अपना जो है, जैसा कि उनको किसी भी किस्म की कोई magistrate may himself use or cause to be used, जो कि सच मीन्स, जो इनके पास जो वसाइल हैं, जो इनके पास मीन्स हैं, मीन्स रीजनेबल फोर्स हो, सिविल फोर्स इस्तेमाल करें या कुछ भी ऐसे किस्म के जो इंजरी हैं उनको प्रिवेंट करने के लिए, तो फिर वो कर सकता है। No suit shall lie in respect of anything done in good faith by a magistrate under this section. अब जो magistrate है इस सेक्शन के तहत जो इन्होंने काम किया है गुड फेथ में, उनके अगेंस्ट में कोई भी किसी किस्म का कोई सूट नहीं चलेगा। यहाँ तक बात क्लियर है, बिल्कुल आसान है। अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपको समझ में बात आ जाएगी। अब सेक्शन है 143, 143 बात करता है magistrate may prohibit repetition और कंटिन्यूअस ऑफ public nuisance. अब जो public nuisance हैं उनकी बार बार करने से magistrate जो रोक सकता है, मीन्स जो उनकी रिपीटेशन और कंटिन्यूअस है उनको रोक सकता है। फॉर एग्जांपल कोई ए है, ए के अगेंस्ट में आर्डर हुआ है public nuisance का, ठीक है, मगर अब खदशा है कि ये फिर भी कोई ऐसी न्यूसेंस ये क्रिएट कर सकता है, तो फिर कोर्ट जो है ऐसे रिपीटेशन या कंटिन्यूअस को कोर्ट जो है क्या कर सकती है, प्रोहिबिट कर सकती है, उनको इनकार कर सकती है, रोक सकती है कि आइंदा आप ऐसा ना करें। अब magistrate of the first class, जो फर्स्ट क्लास का जो magistrate है, may order any person not to repeat or continue a public nuisance, कि आप ऐसी किस्म का कोई भी public nuisance दोबारा ना करें या फिर उनको आप जारी ना रखें public nuisance को, and define in the Pakistan Penal Code or any special or local law. कोई भी हमारे पास जो पाकिस्तान पेनल कोड के अंदर जो भी public nuisance डिफाइन की गई है या फिर किसी स्पेशल कानून के तहत या फिर किसी भी लोकल कानून के तहत जो public nuisance हैं वो जो है वो हमारे पास गैर कानूनी अमल है, ठीक है, वो आइंदा आप ऐसा ना करें, ठीक है, उनको रोका जाएगा। कैसे? फॉर एग्जांपल कोई ए है, ए ने हमारे पास क्या किया है, जो पब्लिक वे है उनके ऊपर इन्होंने क्या रख दिया है, कोई हमारे पास ट्री वगैरह है वो काट के रख दिए। क्या रख दिए, एक ट्री जो है बहुत बड़ी ट्री थी वो काट के वहाँ पर रख दी है। किसने रख दी? ए ने रख दी है, ठीक है। अब हमारे पास, अ, पब, हमारे पास magistrate आर्डर किया है कि इस ट्री को आप वहाँ से रिमूव कर दें, वहाँ से हटा दें, ठीक है। और अब magistrate को लग रहा है कि ये दोबारा भी कर सकता है या फिर उसको हटा नहीं रहा, ठीक है, उसको दोबारा कंटिन्यू कर रहा है, एक काट के दूसरी, एक जो उठा रहा है फिर दूसरी रख रहा है, तो फिर ऐसे अमल को, ऐसे रिपीटेशन और ऐसी कंटिन्यूस को magistrate रोक सकता है। यहाँ तक बात क्लियर है। अगर किसी भी किस्म का कोई सवाल हो आप मुझसे बिना झिझक पूछ सकते हैं। Thank you so much. Please keep to watch my videos and subscribe my YouTube channel. Thank you so much.